सिली गुरी के लोगों को जल्दी जाम की समस्या से निजात मिलने वाली है दरसल शेहर को जाम मुक्त करने के लिए राज्य सरकार ने पहल की है दावा किया जा रहा है कि जंक्संद आर्जिंग मोर के पास अब जाम की समस्या नहीं होगी वहीं शेहरवासियों को अब लंबे समय तक ट्राफिक जाम में नहीं फसना पड़ेगा इस बार शेहर में नया बस्टेन तयार हो रहा है हाला कि इसकी घोस्ता काफी पहले ही कर दी गई थी लेकिन राज्य सरकार ने आखिरकार कामतेजी से पुड़ा करने का लक्ष ले लिया है सिलिकुरी की तिन बत्ति मोर के पास नया बस्टेन तयार हो रहा है पताय गया है कि एन बेस्टीसी की जमीन नगर निगम को दे दी गई है जहां करोरों रुपे की लागत से बस्टेन बनाया जा रहा है इधर इस बस्टेन की निर्मान से तेंजिंग नौर्गे बस्टेन पर दवाप कम हो जाएगा गौर तलब है कि जंक्सन से बिहार जारखन कोलकाता आसाम के लंबी दूरी की बसे चलती है जिसके चलते दिन भर भिशन जाम के स्थिती देखी जाती है लेकिन कुछ दिनों बाद अब ये बस परिवहन नगर से रवान होगी आज सिलिगुरी नगर निगम में राज्य परिवहन मंत्री इस निहाशी चक्रवर्ती और मेर गौतम देव ने इन सभी मुद्दो पर चर्चा की इस मौके पर NBSTC के चेर्में पार्थ प्रतिमडाई और परिवहन विभा के अधिकारी मौजुद थे इस दौरान परिवहन मंत्री ने कहा कि सिलिगुरी शेहर को जामुक्त करने के लिए कुछ योजना बनाई गई है बुद्वार को बल्स्टेन निर्मान कारे का जाएजा लेने NBSTC के चेर्में एवा मधिकारी तीन बत्ती मौण जाएंगे इस मौके पर मेर गौतम देभी मौजूद रहेंगे आगे उन्हने कहा कि माटिगारा के पास अंत्रराष्ट इस्तर का बल्स्टेन बनाने की योजना है इसके अर्फे बनास, ड्राक, राड्मिनास फिर्माने की योजना है तो शेही बीसवाइखलोनी आम्रा एकानी आला छुनाव कोडे छिए अर्ष्णाय कोडे अर्ष्णाय कोड़े लिए चित्वाजा बादमाने की जानाव दिने वाइपश्वाएटा इस्वाएटा लुजए बीगुर्पार इस्वाइखलो इसे बादमाने की प्राफो शेहाइखलोनी आला एक्रेफलोंी इस प्रफीया फिर्मानुस्केश के पोडिशेवाग्दिया राष्णाय कोडेशे लिए आपाई ल्यापार इस्वाएटा स्पाष्णाय के नुन की बढ़ां दोडिचे तेने सह से अएक आपका मैल किता सै तोडिच इंसाव की दोडिचिक है चुनल कद्टोड़ ए दो तहाई टोड़ और किता है है कि बना नहंने से बना है कि यह लुड़े कती है, हे सुटती हम जबाई। जबात नहीं हो, जब सके लिगा लुरी ऑल están से पहुंग कि उपना लुड़ में आसा हुंग, यह जो भी खुड़ लुड़ इसा पूरी कि अजया झाल झाल